किसानों के दिल्ली मार्च को लेकर सुरक्षा सख्त कर दी गई है। हर तरफ बैरिकेडिंग्स और पुलिस की तैनाती है। हरियाणा-दिल्ली के सिंघु बॉर्डर पर कैसी तैयारी हुई है, ये रिपोर्ट देखिए।
किसान संगठनों के दिल्ली कूच आंदोलन के ऐलान के बाद दिल्ली पुलिस भी पूरी तरह से मुस्तैद है। दिल्ली पुलिस ने भी कमर कस ली है कि किसी भी सूरत में आंदोलनकारियों को दिल्ली की सीमा में प्रवेश नहीं करने दिया जाएगा। इसको लेकर दिल्ली पुलिस तमाम तरह की तैयारियां कर रही है और बॉर्डर को सील किया जा रहा है। इस वक्त मैं दिल्ली हरियाणा बॉर्डर के सिंघु बॉर्डर पर हूं और यहां पर जो मेन हाईवे है यह पूरी तरीके से बंद कर दिया गया है। एक लेन चलाया जा रहा है और उस लेन को भी तुरंत बंद करने की तैयारी कर दी गई है। जैसा कि जैसे ही आंदोलनकारी दिल्ली की तरफ बढ़ेंगे उसको भी पूरी तरह से बंद कर दिया जाएगा। लेकिन दिल्ली पुलिस ने किस लेवल पे कैसी तैयारियां कर रखी है इसको हम आपको दिखाते हैं। ये सर्विस रोड है जो कि मेन जीटी रोड के, की तरफ की सर्विस रोड है। इस पे सबसे पहले ये सीमेंटेड दीवार खड़ी की गई है और दीवार के नीचे भी सीमेंट और कंक्रीट डाल दिया गया है। इसके बाद जो दूसरी लेयर है, इस ठीक दीवार के पीछे की लेयर आप देखिए, इसमें मोटे-मोटे सरिये डाले गए हैं और इसके अंदर भी सीमेंट और कंक्रीट का मसाला भरकर इसको पूरी तरह से पक्का किया जा रहा है। इसमें आप तस्वीरों देख सकते हैं किस तरीके से मोटे-मोटे सरिये लगाए गए हैं। यही नहीं, ये जो बीच का हिस्सा है, जो सीमेंटेड बैरिकेडिंग दोनों के बीच के हिस्से में इस तरीके से पूरा सीमेंट और कंक्रीट डालकर इसको पक्का किया जा रहा है कि किसी भी तरह से जो आंदोलनकारी है उनकी गाड़ियां दिल्ली में प्रवेश ना कर सके। और ये देख सकते हैं कि किस तरह से पूरे जो बैरिकेडिंग है, जो लेयर बाय लेयर बैरिकेडिंग की गई है, इसको सीमेंटेड करके पूरी तरह से पक्का कर दिया गया है। तस्वीरों में मैं दिखा दूं कि ये जो बैरिकेडिंग कंक्रीट की लगाई गई है, इसके बीच-बीच में ये लोहे के सरिये हैं और सरिये के बीच में सीमेंटेड मसाला डाला जा रहा है ताकि किसी भी तरह से कोई भी गाड़ी लेकर अंदर घुस ना सके। और ये कई लेयर की बैरिकेडिंग ऊपर की तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि कई लेयर पर ये सीमेंटेड पक्का जो बैरिकेडिंग है इसको लगाया गया है। इसके बाद की अगर हम बात करें तो इसके बाद यहां से शुरू होता है ये कटीले तारों से घेराबंदी का।